सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। एंड आज हम जो शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है Adani green energy limited. Adani green energy का शेयर आज आपको प्रीवियस Trading सेशन में देखा होगा आठ सौ छप्पन रुपये पे क्लोजिंग लेते नजर आया पाँच परसेंट के यूसी के साथ। एक बड़ी खुशखबरी आई थी पीछे, उसके चलते आप देखोगे एक और आज हमें बड़ी अपडेट आते नजर आई है जिसका पॉजिटिव इफेक्ट हमें स्टॉक के ऊपर पूरा देखने को मिलेगा। और ये शेयर यहाँ पर आप देखोगे आठ सौ छप्पन रुपये के भाव से सीधा जाने वाला है फिर से बारह सौ के भाव पर। तो ऐसा क्या हुआ है क्या नहीं, चलिए आपको बताते हैं और उसके आगे के टारगेट क्या होने वाले हैं डिटेल में आपको बताएंगे। क्या स्टॉक के अंदर करंट लेवल के ऊपर बाइंग करना चाहिए या फिर नहीं। तो ये इतनी बड़ी बड़ी तीन चार अपडेट्स हमें जो देखने को मिली है, इनका पूरा पॉजिटिव इफेक्ट स्टॉक के ऊपर आने वाला है। और इस शेयर को लेकर मैंने पहले भी आपको बोला था, अभी नीचे के लेवल पर जब स्टॉक जो आपको दो तीन परसेंट पर ट्रेड करता नजर आया था ना कल के दिन, तभी आपको बोल दिया था स्टॉक के अंदर बाइंग कर सकते हो ऐसा लेके। चलिए भाई देखते हैं क्या अपडेट आई, उसका क्या इफेक्ट स्टॉक के ऊपर पड़ेगा। तो यहाँ पर आपने देखा होगा काफ़ी टाइम पहले स्टॉक में जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई तो स्टॉक नॉन स्टॉप टूटा। इस लेवल से स्टॉक में फिर से तेजी बनी क्योंकि Adani ग्रुप ने एक अनाउंसमेंट किया कि इसके द्वारा जो डेट है ना वो पे कर दिया गया। उसके बाद आप देखोगे Adani ग्रुप के सभी शेयरों में फिर से तेजी बनी। इसके बाद आप देखोगे ऊपर के लेवल से फिर से स्टॉक टूटा क्योंकि एक और रिपोर्ट जारी की गई थी कि Adani ने जो डेट पे को लेकर बताया है तो वो सारा का सारा आप देखोगे भाई देख कुछ हद एक कंपनी को जो डेट है वो पे हुए, अच्छी बात है, जो अन जो उसके शेयर प्लेज थे वो अनप्लेज हो गए, लेकिन कुछ एक कंपनियों के शेयर अभी भी अनप्लेज है, अगर सॉरी प्लेज है, अगर ग्रुप ने डेट पे कर दिया तो प्लेज शेयर क्यों पड़े हुए हैं, अभी तक गिरवी क्यों रखे गए हैं शेयर। तो उन सबको लेकर आप देखोगे एक और रिपोर्ट जारी हुई थी। तो इन सबको देखते हुए आप देखोगे कल के दिन Adani ग्रुप ने, आपने देखा होगा परसों के दिन शाम को Adani ग्रुप ने सुप्रीम कोर्ट में एक जो ना आप देखोगे डॉक्यूमेंट्स जमा किए हैं, दस्तावेज जमा किए हैं, जिसके चलते आप देखोगे स्टॉकों में फिर से तेजी बनी है। तो यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक आपको इसी कारण फिर से भागते हुए नजर आया था। और एक और खबर आते नजर आई है, चलिए वो आपको दिखाते हैं, फिर आपका सारा का सारा जो डाउट्स है स्टॉक को लेकर वो दूर होगा और स्टॉक आपको जो है फिर से यहाँ से रिवर्स होते हुए नजर आने वाला है। तो चलिए देखते हैं। खबर ऐसी है कि ब्राइडकॉम सॉरी जो Adani ग्रीन एनर्जी को लेकर आई है वो है बिजनेस टुडे पर। जी हाँ, यहाँ पर आप देखोगे बिजनेस टुडे की ऑफिशियल वेबसाइट पर हमें जो अभी ये अपडेट देखने को मिली है। क्या अपडेट है? BSE NSE Adani green energy के शेयरों को दीर्घकालिक एएसएम के पहले चरण में स्थानांतरित करेंगे। तो यहाँ पर काफ़ी बड़ी अपडेट हमें देखने को मिली है Adani ग्रीन एनर्जी को लेकर। आपने देखा होगा जब स्टॉक टूटना स्टार्ट किया था सत्ताईस मार्च को, तो कंपनी के जो शेयर थे वो एएसएम की सेकंड स्टेज में पहुंच गए थे, लॉन्ग टर्म एएसएम में, दीर्घकालिक जो एएसएम स्टेज होती है ना उसे सेकंड स्टेज में पहुंच गए थे, जिसके चलते आप देखोगे स्टॉकों में फिर से गिरावट। एनएसई बीएसई ने ये आप देखोगे अभी निर्णय लिया है कि दोनों को जो ना अभी दोनों ने मिलकर निर्णय लिया है कि Adani ग्रीन एनर्जी को अब फिर से लॉन्ग टर्म एएसएम की सेकंड स्टेज से फर्स्ट पहले चरण में आप देखोगे स्थानांतरित करेंगे। तो काफ़ी बड़ी अपडेट आई है। यहाँ से आप देखोगे अब स्टॉक में होने जा, जा रहा है फिर से तेजी का दौर। तो यहाँ से आप लोगों ने अगर स्टॉक को उठाया है तो काफ़ी अच्छी बात है, आपको आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छे स्टॉक रिटर्न निकाल कर दे देगा। तो चलिए भाई, आपको ये अपडेट कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताना। चलिए अब हम देखते हैं इसके आगे के टारगेट क्या रहेंगे, यानी कि 10 तारीख को क्या स्टॉक में तेज़ी बनेगी या फिर स्टॉक आपको जो है नीचे की तरफ टूटते नजर आने वाला है। तो यहाँ पर आप देखोगे adani green को लेकर क्या कुछ डाटा देखने को मिला है। यहाँ पर आप देखोगे मार्केट प्राइस पर एक बड़ा एएमओ ऑर्डर हमें देखने को मिल चुका है, जो बाइंग के लिए आया है 1,33,000 क्वांटिटी का। काफ़ी बड़ा ऑर्डर हमें देखने को मिल रहा है 1,33,882 क्वांटिटी का, जो बाइंग के लिए। और डिलीवरी की बात करें तो आप देखोगे 33.5% के आसपास डिलीवरी उठी है। डिलीवरी थोड़ी कम उठी है बट कोई बात नहीं, बाइंग ऑर्डर आया इसको, इसका मतलब स्टॉक में हमें जो है यहाँ से फिर से तेजी देखने को मिलेगी। अगर आप लोग स्टॉक में करंट लेवल पर बाइंग करना चाहते हो या फिर आपने जो है स्टॉक को पहले से उठा रखा तो हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं चाहिए वो देख लेते हैं। तो यहाँ से आप देखोगे अगर स्टॉक में आपको इन्वेस्ट करना है, करंट लेवल पर स्टॉक को परचेज करना है मंडे को, तो आप लोग नीचे में ऐसा लेके चलोगे आठ सौ बीस रुपये का। जी हाँ, आठ सौ बीस रुपये का आई थिंक आपको ऐसा लेके चलना चाहिए। नीचे में आपका ऐसा रहेगा आठ सौ बीस का। और ऊपर में टारगेट की मैं बात करूँ तो स्टॉक आपको जो है फिर से आप देखोगे ग्यारह सौ के जो लेवल है दिखाने वाला है, क्योंकि कंपनी के ऊपर जो एलिगेशंस लगाए गए थे फिर से आप देखोगे जो, अ, रिपोर्ट में बताया गया था वो कम ग्रुप के द्वारा आप देखोगे क्लियर तौर पर दस्तावेज जो है उसके जमा कर दिए गए हैं। तो सारे के सारे जो डाउट्स थे वो दूर हुए हैं। तो यहाँ से अब स्टॉक में फिर से रेगुलर तेजी बनेगी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.